हेलो गाईज मैं भूपेंदर यादव और आज हम बहुती क्यूट सा बर्ड के बारें बात करेंगे जिसका नाम है पैंग्विन वैसे तो इसकी गंदी बर्ड में होती है पर अनफोर्चुनेटली ये उन नहीं सकता इसके पंक जैसे दिखने वाली चीजों को फ्लिपर्स कहा जाता है जिसकी मदसेर 10-11 क्लोमेटर पर आर्की स्पीड से तैरता है ये मेजरली अन्टार्टिका में पाया जाता है और फिर औस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड, अर्जन्टीना, चील और साउथ अफ्रीकम भी पाया जाता है वैसे तो ये ग्रूप्स में रहते हैं और इनके ग्रूप्स को रुट्कीस कहते हैं और खाने में ये स्कुइट्स और छोटी मचलिया खाते हैं जिसे पकड़ने के लिए ये समुंद्र में 300-400 मीटर अंदर भी चले जाते हैं और कभी-कभी शिकार करते वक्त खुद भी शार्क, सील और किलर वेल्स का शिकार बन जाते हैं इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये अपने पार्टनर के साथ पूरी जिंदगी रहते हैं Penguins प्रजाती में Emperor Penguins सबसे लंबे होते हैं जो के अंटार्टिका में पाए जाते हैं और The Little Penguin सबसे चोटे जो के Australia और New Zealand में पाए जाते हैं तो ये थे penguins मिलते हैं next video में